नमस्कार, स्वागत है आपका उत्तराखंड की खबरों में। मैं हूँ आपके साथ सुमन पाल। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने आज देहरादून में 18,000 करोड़ रुपए की लागत से 18 विकास परियोजनाओं का लोकार्पण और शिलान्यास किया है। इस परियोजनाओं में दिल्ली देहरादून आर्थिक गलियारा शामिल है और दिल्ली देहरादून आर्थिक गलियारा दिल्ली से और देहरादून के बीच यात्रा के समय को 6 घंटे से घटाकर लगभग 2.5 घंटे कर दिया जाएगा। और इसको आपको बता दें कि इसको लेकर हरिद्वार, मुजफ्फरनगर, शामली, यमुनानगर, बागपत, मेरठ के बड़ौत से संपर्क के लिए भी 7 प्रमुख, अ, इसमें शामिल होंगे। और इस, ये भी आपको बता दें कि इसमें वन्य जीवों के लिए भी बिना रोक टोक ही आवागमन जो है उसके लिए एशिया का सबसे बड़ा वन्य जीव एलिवेटेड गलियारा भी होगा। और साथ ही देहरादून में ही दत्तकालीन मंदिर के पास 340 मीटर लंबी सुरंग वन जीवों पर भी होने वाले प्रभाव को कम करने में मदद करेगी। इसके अलावा गणेश्वरपुर में भी देहरादून खंड में वाहनों को जंगली जानवरों से टक्कर से बचने के लिए भी जानवरों के लिए कई रास्ते बनाए गए हैं। दिल्ली देहरादून आर्थिक गलियारे में 500 मीटर के अंतराल ही वर्षा जल संचयन और 400 से ज्यादा पानी के रिचार्ज पॉइंट की व्यवस्था भी होगी। और दिल्ली देहरादून आर्थिक गलियारों से ग्रीनफील्ड संरक्षण परियोजना और सहारनपुर के हलगोवा में भी हरिद्वार जो हरिद्वार है उसके साथ ही आपको बता दें कि वृद्धाबाद को भी जोड़ने वाली परियोजना का निर्माण 2000 करोड़ रुपए से अधिक की लागत से किया जाएगा। ये परियोजना दिल्ली से हरिद्वार तक निर्बाध संपर्क प्रदान करेगी और यात्रा के समय को भी कम करेगी। 16 करोड़, आपको बता दें कि 1600 करोड़ से भी जो ज्यादा लागत है उससे बनने वाली मनोहरपुर में से कांगड़ी तक हरिद्वार रिंग रोड परियोजना और हरिद्वार शहर के लोगों को विशेष रूप से भारी पर्यटक मौसम के दौरान यातायात के जाम से राहत प्रदान करेगी और कुमाऊं क्षेत्र के साथ संपर्क में भी सुधार करेगी। आपको ये भी बता दें कि लगभग 1700 करोड़ रुपए की लागत से बनने वाली देहरादून पोंटा साहिब सड़क परियोजना यात्रा के समय को कम करेगी और दोनों स्थानों पर ही बीच निर्बाध संपर्क प्रदान करेगी। इससे अंतर्राज्यीय पर्यटक को भी बढ़ावा मिलेगा और नाजिमाबाद कोटद्वार सड़क चौड़ी करने की भी परियोजना और यात्रा के समय को कम करेगी। और आपको ये भी बता दें कि लैंसडाउन से भी संपर्क में सुधार करेगी। देहरादून में जनसभा को संबोधित करते हुए मुख्यमंत्री पुष्कर सिंह धामी ने पीएम मोदी की तारीफ करते हुए कहा कि पीएम हमेशा सच्चाई और साहस के रास्ते पर चलते हैं। उन्होंने कहा कि आज उत्तराखंड विकास के रास्ते पर अग्रसर है और साथ ही उन्होंने ये भी कहा कि मुझे इस बात का पूरा भरोसा है कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के नेतृत्व में हम जल्द देश के सर्वश्रेष्ठ राज्य बनेंगे।
बीजेपी की ओर से 4 दिसंबर को राजधानी में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की रैली के जवाब में कांग्रेस ने भी राहुल गांधी की रैली कराने की तैयारी कर ली है। कांग्रेस प्रदेश अध्यक्ष गणेश गोदियाल ने बताया है कि आगामी 16 दिसंबर को राहुल गांधी की रैली का आयोजन राजधानी देहरादून में किया जाएगा और कांग्रेस पार्टी की ओर से बांग्लादेश निर्माण के युद्ध में ही भारत के पाकिस्तानी पर ऐतिहासिक विजय की 50वीं वर्षगांठ के उपलक्ष्य में ही राज्य भर के पूर्व सैनिकों और शहीदों के परिजनों को भी प्रियदर्शनी सैन्य सम्मान देकर ही सम्मानित किया जा रहा है। और इसी कड़ी में देहरादून में आयोजित होने वाली रैली में पार्टी के पूर्व राष्ट्रीय अध्यक्ष राहुल गांधी पूर्व सैनिकों और शहीद सैनिकों के साथ ही परियोजना जो परिजनों को भी सम्मानित करेंगे। और बताया यह भी जा रहा है कि पार्टी की ओर से इसकी तैयारियां शुरू कर ली गई हैं। आगामी विधानसभा चुनाव को लेकर राजनीतिक पार्टियां ने अपनी तैयारियां भी शुरू कर दी हैं। बीजेपी के तमाम नेता पहले ही अपनी उपस्थिति दर्ज करा चुके हैं। दूसरी तरफ कांग्रेस के किसी बड़े नेता का अभी तक एक भी दौरा नहीं हुआ है। वहीं अब चुनावी दौरे पर ही राहुल गांधी देहरादून आएंगे। हालांकि कांग्रेस ने अपने चुनाव प्रचार को पहले ही धार देना शुरू कर दिया है। इसकी कमान राज्य में पूर्व मुख्यमंत्री और चुनाव अभियान समिति के अध्यक्ष हरीश रावत ने खुद संभाली हुई है और वे लगातार राज्य में दौरे कर रहे हैं। पूर्व मुख्यमंत्री हरीश रावत ने अब प्रदेश के युवाओं पर फोकस कर लिया है। उन्होंने आग्रह किया है कि युवा छात्र छात्राएं उनसे Twitter, Facebook, Instragram, यूट्यूब से जुड़ सकते हैं। और पूर्व मुख्यमंत्री ने अपने कार्यकाल में भी उपलब्धि गिनाते हुए कहा कि 3 साल में 32,000 से ज्यादा लोगों को सरकारी सेवाओं में नियुक्ति का उनका रिकॉर्ड ऊपर रहा है। और इसके साथ ही उन्होंने कहा कि विकास की आर्थिक तरक्की का भी आधार है। प्रदेश में पूंजी निवेश का जुटाकर ही विकास के माध्यम से आर्थिक संसाधन पैदा किए जा सकते हैं। ये भी कहा कि ऐसा करने के लिए भी उन्हें ब्यूरोक्रेसी भी की सहायता की आवश्यकता है, बल्कि ब्यूरोक्रेसी को लेकर भी ऐसा करने के उपाय हो सकते हैं। और उन्होंने ये भी कहा कि पूर्व सीएम, सीएम ने ये भी कहा है कि नौजवानों के भविष्य को संवारने के लिए राज्य में एक स्वस्थ सामाजिक वातावरण बनाना आवश्यक है।